ओम शांति।
तन मन धन, मन वाणी कर्म, किसी भी प्रकार से बाप के कर्तव्य में सहयोगी बनो तो सहज योगी बन जाएंगे। तो ये छह बातें हैं, तन मन धन। तन दे दिया, तन से आप सेवा कर रहे हो यज्ञ में, आपने अपना मन दे दिया, मना मन मना भव कर दिया। इस मन में कुछ भी ऐसा नहीं आएगा क्योंकि मैंने मन दे दिया, परमात्मा के हवाले कर दिया। मना मन में श्रीमत के अलावा कुछ नहीं चलेगा। आपने धन दे दिया, जो धन है वो बाप का है, बाप को दे दिया। अब आती है बात मन वाणी कर्म, माना आपकी मनसा, आपकी मनसा में उठने वाले संकल्प हमेशा समर्थ रहेंगे, हमेशा श्रीमत परमान रहेंगे। आपकी वाणी सदा उससे निकलने वाले बोल हमेशा श्रीमत परमान होंगे, उसमें मधुरता होगी, उसमें रॉयल्टी होगी। आपकी वाणी हमेशा ऐसी पवित्रता के आधार पर चलेगी। आपकी मनसा पवित्र है, आपकी वाणी पवित्र है, आपके कर्म, आपके कर्मों से आप बाप की श्रीमत का डायरेक्ट शो करेंगे। तो इस तरह से आप बाप के कर्तव्य में सहयोगी बनेंगे, क्योंकि आपने ये छह बातें, तन मन धन, मन वाणी कर्म, किसी भी प्रकार से, माना कोई भी तरीका ढूंढिए, किसी भी तरीके से आप बाप के कर्तव्य में, क्योंकि बाबा को अपना कर्तव्य तो याद रहता है, पर बच्चे अपने बाप के साथ जो निभाने के कर्तव्य के निमित्त बने हैं वो भूल जाते हैं। तो बाप के कर्तव्य में सहयोगी बनो तो सहज योगी बन जाएंगे, क्योंकि जो सहयोगी होगा वो सहज योगी बनेगा। लेकिन सहयोगी किस बात में बनना है? बाप के कर्तव्यों में, बाप की श्रीमत में, जो भी आपको कहा जाए उसमें आप सहयोग दो और आपका सहयोग लग जाएगा। मेहनत नहीं है, सिर्फ मेहनत कहने की है, बाकी नहीं है। जिसके मन चित्त में सिर्फ और सिर्फ एक बाप है उसको कोई मेहनत नहीं लगती। ओके, ओम शांति।